Hello friends, welcome back my YouTube channel SS pediatrics. आज का टॉपिक जो है वो है मेरे पास laboratory Assessment की हेल्प से हम एक इंडिविजुअल का nutritional status को कैसे असेस करेंगे। तो इसी के ही कंटिन्यूएशन में आ, मैंने प्रीवियस जो टॉपिक थे वो आपके साथ डिस्कस कर चुकी हूँ। Direct method of nutritional assessment में मैंने बताया था anthropometric measurement, clinical assessment and dietary assessment. आज जो है that is the laboratory assessment. Laboratory assessment क्या होता है? जब भी किसी को कोई साइन बॉडी शो करती है, किसी की नी जॉइंट में पेन होती है, कभी किसी के पाँव में दर्द होता है, कोई थोड़ा वीक फील करने लगता है, तो वो कुछ एक साइंस के साथ जो है इंडिविजुअल कोई भी जो इंडिविजुअल है वो अपने डॉक्टर के पास जाता है, तो डॉक्टर उसको कुछ एक टेस्ट जो है वो लिखते हैं कि आप ये ब्लड टेस्ट करवा के आइए, फिर हम देखते हैं कि आपको क्या जो है वो प्रॉब्लम हो रही है। सो, जब वो ब्लड टेस्ट लिखवा करके लाते हैं तो उसमें देखते हैं कि हाँ आपको विटामिन डी की डेफिशिएंसी हुआ है या कैल्शियम का डेफिशिएंसी हुआ है या आयरन की डेफिशिएंसी है, तो वो कुछ एक डेफिशिएंसीज को जो है वो हम ब्लड टेस्ट के थ्रू आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अभी ये इसका ज़रूरी नहीं होता है कि कुछ डाइट में इंटेक कम हो रहा है तभी डेफिशिएंसी होती है। कभी कभी कुछ एक पैरामीटर्स की वजह से भी हमारा laboratory investigation जो है वो थोड़ा वेरी कर जाता है। तो ये सब चीज़ों को आ, समझने के लिए आपको मेरे लेक्चर को कंप्लीट सुनना पड़ेगा। So let's start with the topic. Next is the laboratory assessment. Laboratory test based on blood and urine can be important indicators of the nutritional status, but they are influenced by non-nutritional factors as well. जो laboratory test होते हैं वो बेस्ड होते हैं, उसमें बेसिकली हम क्या करते हैं, ब्लड और यूरिन का सैंपल लेते हैं और फिर उसके थ्रू हम आइडेंटिफाई करते हैं कि बॉडी में Nutritional कौन सी न्यूट्रिएंट्स का डेफिशिएंसी हो रही है। तो वो भी कहीं ना कहीं एक इंडिकेट करता है कि एक पर्सन का nutritional status कैसा है। Somehow sometime non nutritional factors भी होते हैं जिनकी वजह से हमारे पास जो है वो laboratory की जो Assessment है, जो फाइंडिंग्स है वो वेरी कर जाती है। uh, जैसे इसमें हम क्या कर सकते हैं, जैसे हम ब्लड टेस्ट करेंगे तो जैसे हमने ब्लड लिया तो उसमें हम एच बी एस्टिमेशन कर सकते हैं कि इंपॉर्टेंट टेस्ट होता है जिसमें हम ओवरऑल स्टेट ऑफ न्यूट्रिशन को असेस कर सकते हैं। और जो लैब रिजल्ट्स होते हैं जो अल्टर्ड हो सकते हैं समटाइम, जैसे with the influence of medication, अगर कोई पर्सन जो है वो किसी मेडिकेशन के ऊपर है, उसका हाइड्रेशन स्टेटस प्रॉपर नहीं है या उसको कोई और डिजीज़ हैं, ठीक है, उसका मेटाबॉलिक प्रोसेस समटाइम सही नहीं है या वो अंडर स्ट्रेस है, तो उन चीज़ों की वजह से भी एक इंडिविजुअल का uh, जो रिजल्ट्स आएँगे, जो फाइंडिंग्स आएंगी वो वेरी कर सकती हैं। और As uh, with the other area of nutrition assessment, biochemical data need to be viewed as a part of the whole. तो हमें उसको overall, biochemical data properly check करना चाहिए आइडेंटिफाई करने के लिए कि उसको कोई और डिजीज़ तो नहीं है, कोई हाइड्रेशन स्टेटस में प्रॉब्लम है या कोई मेटाबॉलिक प्रोसेस में प्रॉब्लम है, तो वो उन चीज़ों के साथ वेरी कर जाता है। जैसे मैंने बताया आपको कि हम हीमोग्लोबिन टेस्ट कर सकते हैं तो उससे ओवरऑल एक स्टेट ऑफ न्यूट्रिशन का पता चलता है एक पर्सन की, और उसमें हम समटाइम आइडेंटिफाई करते हैं कि पर्सन के प्रोटीन लेवल कितना है बॉडी में, या उसका कभी-कभी जो है वो हम जैसे स्टूल एग्जामिनेशन कर सकते हैं, यूरिन टेस्ट हम करते हैं। स्टूल एग्जामिनेशन हम कब करते हैं, जैसे कभी पर्सन को कोई कंप्लेंट होती है विद कोई स्टमक इश्यूज होते हैं, गैस्ट्रोइंटेस्टिनल डिजीज़, कोलोन कैंसर, और कंप्लेंट क्या होती है जैसे sometime a person find the blood in the stool, mucus और स्टमक पेन भी होती है, तो उसी केस में हम जो है वो स्टूल एग्जामिनेशन कर सकते हैं। और urine dipstick and micros microscopy for albumin, sugar and blood. तो यूरिन डिपस्टिक में भी हम डिटेक्ट करते हैं प्रोटीन का प्रेजेंस इन द यूरिन, और वो एक्सीड कर जाता है beyond three hundred to five hundred M G per D decilitre, तो उस केस में जो है वो हमें वो उसकी प्रेजेंस जो है वो यूरिन में आती है। और with the help of the colour of the dipstick indicate the level of the protein in the urine. और ये क्या इंडिकेट करता है, somewhere something is not properly working with the kidneys, तो किडनी का डिसफंक्शन हो सकता है या कोई किडनी में स्टोन हो सकता है जिसकी वजह से प्रोटीन का लेवल इंक्रीज हो जाता है यूरिन में। कोई स्पेसिफिक Lab Tests भी इसमें हो सकते हैं, जैसे सीरम रेटिनॉल हम कर सकते हैं, और सीरम रेटिनॉल टेस्ट को जो है वो हम is also known as a vitamin A blood test. और इसमें ये क्या है, vitamin A is an essential nutrient required for the healthy vision and the skin, bone formation, immune system function and reproduction. तो अगर इसका लेवल कम होगा तो इसके ही जो है वो डेफिशिएंसी के साइंस जो है वो बॉडी में देखे जाएँगे। और सीरम आयरन का टेस्ट हम कर सकते हैं, ब्लड में आयरन का प्रेजेंस, तो वो इंडिकेट करता है iron deficiency anaemia. Decrease level of RBCs leads to the decrease level of oxygen to the cells, to the, क्योंकि अगर आरबीसीज कम होंगे तो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी और सेल्स को, जो बॉडी के सेल्स हैं, टिश्यूज़ हैं, उनको ऑक्सीजन चाहिए काम करने के लिए, तो वो प्रॉपरली सप्लाई नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से एक पर्सन जो है वो टायर्ड फील करता है, वीक फील करता है, शॉर्ट ऑफ ब्रीथ, ये सब चीज़ें होती हैं। और urinary iodine is also we measures how much iodine is excreted in urine over a twenty four hour period में, तो ये भी कहीं ना कहीं इंडिकेट करता है थायराइड डिजीजेस के लिए। और विटामिन डी का टेस्ट हम कर सकते हैं, विटामिन डी का लेवल अगर लो होगा तो पर्सन को मसल पेन ज़्यादा होती है, सेंसिटिविटी टू पेन और बोन पेन।
Next is the urinary creatinine test अगर हम करेंगे तो वो भी हम आइडेंटिफाई करते हैं कि यूरिन में क्रेटिनिन का लेवल कितना है और अगर वो इंक्रीज होता है तो वो भी कहीं ना कहीं इंडिकेट करता है कि एक पर्सन को किडनी इन्फेक्शन या किडनी फेलियर, किडनी डिजीजेस हैं। So the analysis of hair, nails and skin for micro nutrients हम कर सकते हैं। Next are the advantages of biochemical methods and limitations of biochemical methods. Advantages क्या हैं? It is useful in detecting early changes in the body metabolism and nutrition before the appearance of overt clinical sign. तो जितना इनकी हेल्प से हम जल्दी आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि बॉडी में इसका अमाउंट कम हो रहा है, इसका अमाउंट ज़्यादा होता है, रादर देन कि कभी इन फ्यूचर जाके बहुत ज़्यादा क्लिनिकल साइंस कोई बॉडी शो करे। And it is precise, accurate and reproducible and used to validate the data obtained from the dietary methods, comparing uh, salt intake with 24 hours urinary excretion. And uh, limitations क्या हैं? टाइम कंज्यूमिंग है, एक्सपेंसिव uh, हैं sometimes and they can not be applied on the large scale population पे हम नहीं कर सकते हैं। और needs trained personnel and facilities इसके लिए हमें चाहिए, क्योंकि जो बाकी जो direct method of nutrition assessment में थे उसमें सिंपल कभी इंडिविजुअल खुद से भी असेस कर सकता है अपना न्यूट्रिशन का, डाइट का सब चीज़ चेक कर सकता है, असेस कर सकते हैं, देखने से ही हम आइडेंटिफाई करेंगे कि बॉडी में क्या क्या साइन शो कर रहे हैं, उसकी बॉडी के फीचर्स क्या क्या हैं, तो वहाँ से कभी ना कभी हो सकता है। या एंथ्रोपोमेट्रिक मेजरमेंट में हम सिंपली उसका वेट, हाइट, सर्कमफ्रेंस ये सब चेक किया, बट ये इसीलिए फिर ये जो होते हैं वो थोड़ा, थोड़ा एक्सपेंसिव हम इन्हें बोल सकते हैं, क्योंकि इसके लिए जो है वो चार्ज लगेंगे, चार्जेस होते हैं और ख़ुद से हम इनको नहीं कर सकते। लेबोरेटरी में सैंपल जाएगा, वहाँ से ही इनकी रिपोर्ट्स आएंगी, फाइंडिंग्स आएंगी, तभी हमें पता चलता है। So this is all about the topic. So I hope आपको टॉपिक समझ में आया होगा। और भी ऐसे पीडियाट्रिक नर्सिंग के रिगार्डिंग टॉपिक्स सुनने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, SS pediatrics, and please like and share my videos. Thank you.